Hello friends, welcome back to my channel Legal Help in Hindi. Supreme Court की गाइडलाइंस के बारे में आज हम बात करेंगे जो कि मेंटेनेंस के ऊपर है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक अहम फैसले में जजमेंट देते हुए मेंटेनेंस पर कुछ गाइडलाइंस जारी की हैं। केस का टाइटल है Rajesh versus Neha and another case और इस केस की सुनवाई जस्टिस इंदु मल्होत्रा और जस्टिस और जस्टिस आर सुभाष रेड्डी की बेंच कर रही थी। आइए मामले को समझते हैं। Honourable Supreme Court Delhi High Court के एक फैसले के खिलाफ अपील पर सुनवाई कर रही थी। दिल्ली हाई कोर्ट ने फैमिली कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा था। हाई कोर्ट ने सोशल नेटवर्किंग साइट पर देखा था कि पति द्वारा बहुत ही ऐशो आराम की जिंदगी जी जा रही थी। देश विदेश में वो घूमता था और वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी का लुत्फ लेता था। शादी किसी भी धर्म या समुदाय की हो, बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है किसी की भी लाइफ के लिए। लेकिन ज्यादातर देखा जाता है कि शादी होते ही घरेलू हिंसा, डावरी और डाइवोर्स जैसे मामले सामने देखने को मिलते हैं। इन्हीं डिस्प्यूट से निपटने के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस जारी की है जो कि मेंटेनेंस को लेकर है। इस गाइडलाइंस में कहा गया है कि कोर्ट में आते ही दोनों पार्टीज को अपनी इनकम सोर्स बताना होगा, उसका ब्यौरा देना जरूरी है। उसके बाद ही गुजारा भत्ता यानी कि मेंटेनेंस तय किया जाएगा और इस गाइडलाइंस को देश के सभी हाई कोर्ट को मानना पड़ेगा। पार्टीज जब तक अपनी इनकम और प्रॉपर्टी का ब्यौरा नहीं देती तब तक मेंटेनेंस ना देने पर अरेस्टिंग और जेल भेजने की कवायद पर रोक लगी रहेगी। तो इस तरह से देश के सभी हाई कोर्ट इन गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए ही केस की सुनवाई करेंगे जहां पर मेंटेनेंस केस होगा। लेकिन दोस्तों याद रहे कि अगर पति गुजारा भत्ता यानी कि मेंटेनेंस नहीं देता है तो उसे जेल भी हो सकती है। ऑनरेबल कोर्ट ने कहा है कि ज्यादातर हर केस में देखने को मिलता है कि पीड़ितों के द्वारा एफिडेविट जमा कर दिया जाता है, लेकिन इनकम और प्रॉपर्टी का खुलासा नहीं किया जाता। तो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के बाद अब इस तरह के केसेस पर रोक लग जाएगी। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।